Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। Guys, जैसे कि आप सभी जानते हैं jee main 2023 first attempt की डेट्स हमारे पास आ चुकी हैं। जनवरी में एंड में एग्जाम होने वाला है, उसके बाद सेकंड सेशन जो है वो अप्रैल में होने वाला है। जेई एडवांस्ड कब हो सकता है? अगर हमारे दिमाग में ये अंदाज़ा रहे तो हम बहुत अच्छे से प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ जेईई मेन पे प्रिपेयर नहीं करते, वो जेई एडवांस्ड उनका मेन पर्पस होता है, आईआईटीज़ में जाना उनका मेन पर्पस होता है। तो आप सभी को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि कौन सी आईआईटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, कौन सा आपका ड्रीम कैंपस है, कौन-कौन मेरे जूनियर बनने वाले हैं आईआईटी रुड़की से, देखते हैं कमेंट सेक्शन में। तो कमेंट सभी करिएगा, क्योंकि ये पॉजिटिव एफर्मेशन जो है ये बहुत काम करती हैं और इवेंचुअली हम जब बार-बार इसको रीअफर्म करते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, विजुअलाइज करते हैं तो हमारे सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। चलिए अब काम की बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं, कमेंट कर देना ज़रूर से, है ना। अब देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो यार देखो 2018 और 2019 से कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि 2018 में जो जेईई मेन होता था वो अप्रैल में होता था। अप्रैल में होने के बाद हमारा जेई एडवांस ट्वेंटिएथ ऑफ मई को हुआ था। जेईई मेन का जब लास्ट अटेम्प्ट होता है और जेई एडवांस जब होता है उसके बीच में नीट का एग्जाम भी होता है, है ना। तो नीट 2018 में फिफ्थ मई को हुआ था। 2019 की अगर मैं बात करूं तो तब एनटीए ने मोर्चा संभाला था और तब अगर बात करें तो जनवरी में एग्जाम हुआ था, फिर अप्रैल में हुआ था। अप्रैल में अराउंड 8 से 12 अप्रैल तक एग्जाम हुए थे और उसके बाद लगभग 40-50 डेज का गैप आया था एंड then 27 मई को जेई एडवांस्ड हुआ था। यानी हिस्टोरिकली अगर देखा जाए तो जेई एडवांस्ड और जेईई मेन के लास्ट अटेम्प्ट में अराउंड 40-50 डेज का डिफरेंस आता है। अगर इस साल की बात करें तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट अटेम्प्ट है उसकी अगर हम बात करें तो वो हमारा जनवरी एंड तक खत्म हो रहा है, यानी सेकंड अटेम्प्ट जो है वो अप्रैल में तो है, तो हमारे पास अगर 40 डेज का गैप देना है एटलीस्ट तो हम देख सकते हैं कि भाई यहाँ पे जो एट the earliest date आ रही है that is twenty eighth of May. तो twenty eighth May is the earliest जब जेई एडवांस हो सकता है। बाकी आप जानते हो कि अभी जो एनटीए है और जो आईआईटीज़ हैं वो चाह रही हैं कि एग्जाम बिल्कुल सही टाइम पे हो, ये जो एग्जाम साइकिल है पूरी तरह से रिस्टोर हो जाए। तो I think उस बेसिस पे देख सकते हैं कि ट्वेंटी एट्थ मई भी एक प्रोबेबल डेट है। लेकिन अगर उस गैप को मेंटेन रखना है जो पहले होता था तो उस बेसिस पे जो मोस्ट प्रोबेबल डेट है it may be fourth June और इलेवेंथ जून। जून फर्स्ट वीक के सबसे हाई चांसेस हैं, क्योंकि वो गैप भी जो है वो मेंटेन करना होता है नॉर्मली, ताकि जो प्रोसेसेस हैं वो प्रॉपर हो सके। और जो बीच में नीट का एग्जाम भी तो होगा, जैसे फॉर एग्जांपल अप्रैल एंड तक अगर हमारा जेई चला तो नीट का एग्जाम भी मई मिड में हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे हम इस तरीके से जेई एडवांस्ड की प्रिपरेशन के लिए मान सकते हैं कि हमारे पास अभी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई मंथ ऑलमोस्ट है, यानी हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली पाँच महीने तो पक्का है। तो जेई एडवांस के लिए आपके पास कितना समय है? पाँच महीने है। अब स्टूडेंट्स को ये डाउट आता है कि सर जेईई मेन की तैयारी करें या जेई एडवांस भी साथ-साथ में मैनेज करके चलें। उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं जो आप सभी के लिए मैं लेकर आ रहा हूं।
डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल जो है atp star कोटा का, उसका लिंक दिया है, उसको अभी के अभी ज्वाइन करें। उसमें आपको क्या मिलने वाला है, उसमें हम बुल्सआई मटेरियल जो है atp star का जो बहुत ही रिलेवेंट एंड फोकस्ड मटेरियल है वो आपको वहाँ मिलेगा। वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। उसके अलावा कई सारे परफॉर्मेंस एनहेंसिंग टूल्स भी मिलेंगे, जिसमें मॉक टेस्ट को एनालाइज कैसे करना है उसका टूल मिलेगा। और भी टूल्स हम बनाते रहते हैं, अपडेट करते रहते हैं। प्लस मैं और पूरी टीम जो है वो आपको गाइड भी करती रहती है इसमें, है ना, तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अब आपका जो ये डाउट रहता है कि सर जेईई मेन और जेईई एडवांस इस समय किस पे फोकस करें, तो यार ऑब्वियस सी बात है जेईई मेन बिल्कुल पास है, तो जेईई मेन जब पास है तो उसकी तैयारी तो हमें पूरे जोरों शोरों से करनी है, क्योंकि अगर पहला अटेम्प्ट हमारा अच्छा चला गया, आप जानते हो पहला अटेम्प्ट गोल्डन होता है, तो उसके बाद भी एडवांस्ड के लिए हमारे पास सिग्निफिकेंट टाइम रहेगा। लेकिन मेरा मानना है कि अगर हम कुछ tough questions physics, mathematics, chemistry में कुछ अच्छे क्वेश्चन करते हैं तो उससे हमारी मेंस की प्रिपरेशन अच्छी ही रहेगी। तो मेरा मानना है कि जेईई एडवांस्ड के पीवाईक्यूज आप अभी भी कर सकते हो, उससे आपकी एडवांस्ड की प्रिपरेशन भी साथ-साथ बैलेंस्ड रहेगी। क्योंकि देखिए एडवांस्ड के जो सवाल होते हैं उनको करने से जेईई मेन के सवाल रिलेटिवली आसान लगते हैं। और आप जानते हो कि कई क्वेश्चन जेईई मेन में भी खासतौर पर मैथमेटिक्स में जेईई एडवांस लेवल के ही आते हैं। और बहुत बार क्या होता है कि जेईई एडवांस से जो क्वेश्चंस हैं वो रिपीट भी होते हैं डियर स्टूडेंट्स, है ना। जेईई एडवांस के पीवाईक्यू बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अभी पूरा सिनेरियो क्या है, most expected date JEE advanced की क्या हो सकती है, और आपको जेईई मेन के साथ साथ जेईई एडवांस लेकर अभी भी चलना है। ओके डियर स्टूडेंट्स, बाकी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कौन सा कैंपस है जिसका आपको इंतजार है और जिस कैंपस को आपका इंतजार है। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care guys and keep preparing well. Love you all.